आप देख रहे हैं तखल न्यूज समसद में जबर्दस्थ हंगावे के बाद कॉंग्रेस के साथ विधाक सस्पेंड इस सब्सक्तर में नहीं ले पाएंगे फार दिल्ली में दंगा भड़काने वाला नेतां ताहिर हुसेन के रफ्तार आईदी कॉंस्टिबल अंकिर श्रमा की हत्या का भी है आरोग अमर सिंग के निधन की उड़ी अवबा अमर सिंग बोले टाइगर अभी जिन्दा है और स्टेडिंग पर विधायकों की सफाई कहां अपनी मर्जी से गए और अपनी मर्जी से आए हम नहीं थे बंदा और आम गोपाल देटी होंगे मद्विदेश के नए मुख्य सचिर छे महीने रहेगा कारिकार नमशकार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखलन्युस खबरец विस्तार से संसर में जबरदस्त हंगामे के बाद कॉंग्रेस के साथ सदस्टे को सस्पेंथ बेहाई हैं इन सदस्टे को data की समाप्टि तक के लिए सस्पेंथ किया है इन साथ कॉंग्रेस सदस्यों में गौरव, गोगोई, टीयन, प्रतपन, डीन, कुरीकोस, आर, उनित्थन, मनिकम, टैगोर, बेनी, बेहान और गुरजीत सेंग, ओजला के नाम शामिल हैं इन्हें लोग सभा में कदाचार के आरोप में निलंबेत किया गया है दिली दंगो के मामले में सब तहकी शुरवात में सदन में विपक्षी दल के सदस्यों ने काफी हंगामा किया था, इससे सदन की गरिमा भंग हुई थी सदन की कारवाई आरम होते ही लोग सभा में कॉंग्रेसी सांसत बेल में आने लगे थे इस पर लोग सभाध्यक्ष ओम बिरला ने चितावनी दी थी कि कोई भी सांसद बेल तक ना आए समझाने के बावजूत कॉंग्रेसी सांसद नहीं माने इस पर स्पीकर ने साफ कहा था कि यदि कोई सांसद बेल में आता है तो उसके खिलाफ कारवाई कर दी जाएगी उन्होंने कहा था कि संसद का सदन सुचारू रूप से चलना चाहिए आप लोग प्ले कारड लेकर सदन चलाने की कोशिश ना करें हंगामा बढ़ने पर कारवाई स्थागित कर दी गई थी ऐसे में सभापती से पत्र चीनने को लेकर कॉंग्रेस के साथ सांसदों को पूरे सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है इसमें गौरव गोगोई भी शामिल है गुरुवार को दोनों सदनों में कोरोना वाईरस पर चल्चा हुई इस दोरान विपक्षी सांसदों ने हंगामा किया दिल्ली में हिंसा को बढ़ाने वाला और कॉंस्टेवल अंकिस शर्मा की हत्या के आरोपी आपने ताहिर हुसेन को दिल्ली पुलिस ने गिरफतार कर लिया है ताहिर के घर से उसके समर्थकों ने पत्फरबाजी की थी पेट्रोल बम भी फेके थे और खास वर्ग के लोगों को निशाना बनाया था दिल्ली हिंसा को भड़काने में एहम भूमी का निभाने वाला आरोपी ताहिर हुसेन ने दिल्ली की राउज एवेन न्यू कोट में सरेंडर कर दिया है ताहिर ने एक टीवी चैनल को दिया इंटर्व्यू में कहा था कि वे नार्को टेस्ट के लिए भी तयार है उसने खुद को बेखासूर बताया ताहिर पर आई भी कॉंस्टेबल अंकिस शर्मा की हत्या का भी आरोप है पुलिस ने ताहिर के खिलाफ दंगा भड़काने के मामने में भी केस तर्च किया है ताहिर के सरेंडर के बाद राउज एवेन्यू कोट में भारी पुलिस बल की तैनाती कर दी गई कोट के समाख्ष ताहिर ने जमानती मांग की थी इस पर कोट ने कहा के सरेंडर पर सुनवाई का उनके पास अधिकार नहीं है फिर क्राइम ब्रांच ने ताहिर हुसेन को गरफतार कर लिया समाजवादी पार्टी के पूर्वनेता अमर सिंग ने अपने निधन की खबर का खंडन करते हुए शोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया उन्होंने कहा टाइगर अभी जिन्दा है अमर सिंग की मौत की खबर शोशल मीडिया पर थी उसके कुछ समय बाद शोशल मीडिया पर अमर सिंग का वीडियो आया अमर सिंग ने लिखा कि वे सिंगापूर में है जहां एक सर्जुरी होना है इसके बाद वे भारत लोट आएंगे अमर सिंग के निदन के अबवा पहली बार दो मार्च को उड़ी उन्होंने ये भी कहा कि कुछ शुपचिन तक उनके मरने की दुआएं मांग रहे हैं लेकिन वे जिन्दा हैं अमर सिंग के वीडियो के बाद शोशल मीडिया पर जबरदस्त कमेंट्स आ रहे हैं लोग उनके जल्दी सेहतमंद होने की कामना भी कर रहे हैं सिंगापूर से मैं हमर सिंग बोला हूँ रुग रुड़ हूँ तरस्त प्याधिस है लेकिन संतरस्त नहीं हिम्मत बाकी है जोश बाकी है खोश भी बाकी है हमारे सुप्षंतक और मित्र यह अफवाब भड़ी तेजी से पहला है कि अमराज ने मुझे अपने पास बूला लिया है ऐसा बिलकुल रही है मेरा इलाज चला है और माभगोती की इच्छा हुई तो अपनी सल्यचिक अच्छा के उपरां सिग्रादे सिग्र तुवनी ता करते में वापस आँगा है कमलना सरकार से नाराज विधायकों की होस्टेडिंग के मामले के बीच पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंग ने ट्विट कर इस घटना के लिए बीजेपी के पांच नेताओ शिवरा सिंग चोहान नरुत्ता मिश्रा संजे पाठक विश को मरानी की कोशिशें जारी हैं बुद्वार को चार विधायक दिल्ली से भुपाल लोटाएं लेकिन तीन विधायक कॉंग्रेस के संपर्ग में नहीं है फिलहां सब कुछ ठीक दिख रहा हो लेकिन कॉंग्रेस सरकार की हालत खसता है जो तीन विधायक गायब है उनके नाम विसाहुलाल सिंग, हरदीब सिंग डांग और रघुराज सिंग कसाना है बताया जा रहा है कि जानबूच कर ये लोग कॉंग्रेस नेताओं से संपर्ग नहीं कर रहे हैं क्योंकि कॉंग्रेस के दिगज भी इनके साथ ऐसा विवहार करते रहे हैं चार विधायकों के वाप भाजपा नेताओं के नान ट्विट कर विपक्षी विधायकों को खरीदने की कोशिश करने का आरूप लगाया है दिगविजा सिंग ने एक ट्विट किया है जिसमें उन्होंने कहा कि मध्यप्रदेश में भाजपा द्वारा विधायकों की खरीद फरोग्त खुलकर सामने लेकिन उनके मनसूबे पूरे नहीं हुए सभी विधायकों को आभार उन्होंने इस घटना के लिए शिवरा सिंग चोहान नरुत्त मिश्रा संजय पाठक विश्वा सारंग भुपेंद्र सिंग जिमिदार ठेराए हैं इसके साथ ही लिखा है कि मोधी और शहाजी काला धन आपकी पाठी में ही है विदेशों में कहां ढूंते हो भाजपा नेता और पूर्व मंत्री नरुत्त मिश्रा ने कमला सरकार को कारवाई करने का चैलेंज दिया है उन्होंने कहा कि हम पर कारवाई होगी तो जो गलत कर रहे हैं उन पर भी कारवाई होगी मिश्रा ने कॉंग्रेस की है कपोल कलपना है कि हम सरकार गिराने की साज इश्रच रहे हैं नरुत्त मिश्रा से जब भाजपा विधायकों के कॉंग्रेस के संपर्क में होने पर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जब इसी तरहां हम कॉंग्रेस विधायकों के संपर्क में होने की ब मत्यप्रदेश की जंता जानती है और सरकार और भी एगर हम पर होंगी तो और और भी हो सकती है मदपिदेश में हुए घटना क्रब में पूर्व मुख्य मंत्री दिगविजय सिंग कमल नाथ सरकार के संकट मोचकियाने हीरो बन कर उभरे लेकिन उनकी भूमिका को लेकर कई सवाल भी खड़े हो गए मसलन हॉस्टेडिंग में शामिल विसाहू लाल सिंग और एंदल सिंग कंशाना दिगविजय के करीबी माने जाते हैं ऐसे में चर्चाओं का वाजार भी गर्व है कि इस ड्रामे के स्क्रिप्ट कहीं दिगविजय ने तो नहीं लिखी थी इस अववा को क्राबिनेट मंतरी उमंग सिंगार ने ट्रिट से भी बल मिल गया है जिसमें उन्होंने कहा कि ये सब राजसभा में जाने की लड़ाई है होस्टेडिंग में जिन विधायकों के नाम जोड़े जा रहे हैं उनका साथ कहना है कि वे अपनी मर्जी से गए थे और उन्हें किसी ने भी बंधक नहीं बढ़ाया विधायकों के बयान के बाद कॉंग्रेस नेता दिगविजय सिंग के बयान पर सवाल या निशान लग गया है विधायकों उस कहानी को भी जूटा बता रहे हैं कि वो बंधक थे और उन्हें मंत्री जेवर्दन सिंग या जीदू पटवारी छुवा कर लिया है मद्यप्रदेश की राजनीती का पारा अपने चरम पर है राजनेतिक प्रेक्षिकों का मानना है जो दिख रहा है वो सिर्फ एक पक्ष है ऐसे में कमलनाथ सरकार को लेकर कई प्रश्न खड़े हो गए हैं इस बीच उन विधायकों ने कॉंग्रेस नेता दिगविजय सिंग की उस कहानी को जूटा करार दिया है कि विधायकों को बंधग बनाये गया था और फिर कॉंग्रेस सरकार के दोमंत्री जैवर्दन सिंग और जीधु पटवारी सभी विधायकों को बीजेपी के कबजे से मुक्त करवा ले आए हैं इस मामले में बीज़पी विधायक रामबाई ने साफ कहा मैं भूपेंद्र सिंग के साथ गई तो इसमें तकलीफ क्या है तेश तर्रार विधायक रामबाई ने साफ कहा उन्हें किसी ने बंधग नहीं बनाया था वे अपनी मर्जी से गई और अपनी मर्जी से आई है रामबाई के बयान ने दिगविजय सिंग की कथा की हवा निकाल दी है बसपा MLA संचीव कुश्वा का बयान भी सामने आया है उन्होंने कहा जब जहाज डूपता है उससे पहले चूहे मज़े करते हैं ऐसे कई चूहे कॉंग्रेस में मौजूद हैं कमलनाज जी ऐसे चूहों को हटाएं मैं डिल्ली काम से गया था मुझे बीजेपी ने बंधक नहीं बनाया था संचीव कुश्वा की बातों के कई मायने हैं उनकी बात ने भी दिगविजय सिंग की कथा को गलत ही बताया है देखे एक बड़े बुज़र्ग हमको एक कावत सुनाते थे कि जहाज में चूहे भी बहुत होते हैं और सबसे ज़्यादा मज़े बोचूहे ही करते हैं जहाँ आप नहीं पहुंच सकते हैं वाँ चूहे पहुंच जाते हैं और जब जहाज ढूबने लगता है तो सबसे पहले चूहे कूद के बात तो मैं कमलना जी से आपके माद्दियम से कहना चाहता हूँ समाजवादी पार्टी के विधायक राजेश शुकला बब्बू ने सवाल खड़ा किया कि कॉंगरेस नेता ये बताएं हमें कहां बंधग बनाया था हम बुंदेल खंड से हैं किसी की हिम्मत नहीं कि हमें बंधग बनाये शुकले ने कहा इन चौधा महिनों में कई बार नरुत्तम मिश्रा से मुलाकात हुई तो इसमें बुराई क्या है उन्होंने साफ कहा कि हमें किसी ने बंधग नहीं बनाया क्योंकि जो पेपर पढ़ रहा है कोई के रहा हम उसको वहां से निकाल के लाए है कोई के रहा हम वहां बंधग बनाया गया था बास पाविधायक रामबाई ने तो यहां तक कहा कि कि पहले मंत्रियों की बाइट लोग फिर मुस्से आकर पूछना रामबाई ने कहा बीजेपी का कोई रोल नहीं हात अपाई पर कहा दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ जो हमें हाथ लगा दे इन विधायकों की माने तो परिसनेता दिगविजा सिंग या द्यावर्दन सिंग और जीतु पठवारे बंधक बनाये जाने की जो बात कह रहे हैं वो सिर्य से गलब है इनन लोगों ने हॉर्स ट्रेडिंग की बात को भी सफेज जूट बताया हॉर्स ट्रेडिंग की खबरों के बीच सहकारिता मंत्री गोविन सिंग ने सत्ता और संगठन के लोगों को नसीहाद देते हुए कहा जिनकी मानसिक्ता कॉंग्रेस की नहीं वे तक्काल पार्टी से चले जाए कमलनात के क्याविनिट मंत्री डॉक्टर गोविन सिंग का बड़ा बयान सामने आया है कई गुटों में बटी कॉंग्रेस और मंत्री मंदन को लेकर उन्होंने साफ कहा कि जिसकी मानसिक्ता कॉंग्रेस की नहीं है वो पार्टी से चला जाए होस्टेडिंग की खबरों के बीच खनिज मंत्री प्रधीर जाइसवाल ने कहा था कि अगर प्रदेश में सरकार बदलती है तो वो उसे भी समर्दन दे सकते हैं कॉंग्रेस के कई विधायग भी सरकार के खिलाफ नाराज की जता चुके है चुन लेना चाहिए चाहिए गोवें सिंगों यार कोई वोड़े समय ब्रेका है वेके बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहिए दखा लिए संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने ता चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकडंडियों से सड़कों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राजडीती से कूटनीती ता कि दखन न्यूज आप क्या आप देख रहे हैं कि दखन न्यूज ब्रेक के बाद आपका स्वागत है एम गोपाल रेड़ी को मद्धिप्रदेश का चीफ सेकेटरी न्यूक्त किया गया है अब तक वे जल संसाधन के अपर मुखे सचिफ के रूप में सेवा दे रहे थे एम गोपाल रेड़ी मौजिता चीफ सेकेटरी एसर मोहंती का इस्थान लेंगे जो 31 मार्च को रिटार हो रहे हैं मोहंती ने 31 दिसंबर 2018 को ये पत समाला था रेड़ी कॉंग्रेस नेता दिग्विजय सिंग के करीबी माने जाते हैं और मुख्यमंत्री कमलनाथ के भरोसे मन्द हैं 1985 बेच के अफसर एम गोपाल रेड़ी मुख्यमंत्री कमलनाथ के भरोसे मन्द अफसरों में शुमार हैं और अभी हर महत्वपूर्ण बैठकों में भी वे हिस्सा ले दे हैं एम गोपाल रेड़ी मौजुदा चीफ सेकेटरी एसर मोहंती का इस्थान लेंगे जो 31 मार्च क चेक अप करा जा रहा है यह परेटक दल खजराहो ब्रहमन करने के बाद विस्तार फ्लाइट से बनारस की और रवाना होने जा रहे थे दिल्ली के एरपोर्ट पर इटली के संदिक्द परेटकों के मिलने के बाद देश भर में शुरक्षा व्यवस्था की जा रही है खजराहो से इटली के नव परेटकों का दल अपने गाइड के साथ बनारस चाने के लिए एरपोर्ट पर पहुचा था विस्तार फ्लाइट बनारस के लिए रवाना होने जा रही थी तब ही एरपोर्ट पर बंधन ने एतिहात के तोर पर एक इटली के इस नौसदशी एक ग आइसोलेशन वाद में भरती करा दिया गया खजराहो एरपोर्ट के अधिकारी संजीफ कुमार ने बताया कि इटली के गुरूप को सामाने चेक अप के लिए रोखा गया है उनमें कोई भी संदेग्द नहीं है परेटकों का गुरूप लीडर भी चाहता था कि उनका चेक किया जाए यहां पे जो पैसेंजर्स जो हुआ है डाइलेंज जो हुआ दिफरेंट कंट्री लेसे की इतली हुआ या पूरिया सब कंट्री को चेक करना है पैसेंजर्स को तो हम जो है जो कंट्री ऑफ औरीजिन जो लोग का है उनम एयरलाइन से चेक किये हैं जो कुछ इतल प्रूप नहीं मिला है और इसके अमावलेट डिस्टी टेविशन जो है हमको यहां पर डॉक्टर्स प्रवाइट की है जांस के लिए और अभी तर कुछ पॉजिटिव जांस नहीं मिला पॉजिटिव सिंप्रों पर किसी बस नहीं है फिर भी हम जाउट की आधार पर जो इट किये गए बार्ड में परेटकों को रखा गया है परेटनिस्थल खजराहों के एरपोर्ट पर इटली के परेटक दल को रोकने के बाद खजराहों की मेडिकल टीम ने उनका चेक अप किया और फिर एरपोर्ट प्रवंधन ने एम्बुलेंस से उन्हें जिला अस्पताल ऐसे ही खड़े होकर परेटकों को देखने के लिए जमा हुए थे। यह लोग समभूता इटली के बताए जा रहे हैं इटली से बताए जा रहे हैं खज रहो है एरपोर्ट से बेजे गए हैं वहां मेडिकल चेक अप इनका हुआ है स्क्रीनिंग हुई है इसके बाद में क्वारेंटाइन के लिए उनको बेजा गया है तो नहीं संदिक नहीं जो जातरा से करके आता है तो उनको कोई लच्छन तो उनको नहीं पाए गए हैं लेकर उनको बताते हैं कि कौरेंटाइन करना होता जिनको ऑसूलेट करके रखना होता है उनको नवा में टीवी आसरी विशनका सेंटर बनाया जा रहा है अभी अभी हमार में लिए कि नुझला चिन्दवाडा में आवैद कोल उत्खनन को रोकने के लिए पुलिस ने विशेश अभ्यान चिलाया है जिसके दहुत पुलिस ने एक टीम बना कर आवैद कोईला ले जा रहे ट्रक को पकड़ा है बताया जा रहा है कि मुख्वंति कमलनाथ के जिले चिन्दवाडा में रफू अवैद कोईला उत्खनन करने वालों पर कारवाई की और अवैद कोईला से भरे ट्रेक्टर को पकड़ा है ऐसी कई अवैद गतिविदियों पर रुख लगाने के लिए थानप रभाई ने टीम गठित की है जिससे शिवपुरी शेत्र में हो रहे अवैद उत्खनन को रु की जाती है रात में विश्वसनिय मुग्बिर के द्वारा ये सूचना मिली कजबा अगस्त भ्रमन के दौरान हमारी टीम को कि जो सिद्ध बाबा खंती जो बंद हो गई है ओपन कास्ट वहाँ पर अवैद कोईले का उत्खनन होकर के वह चोड़ी किया जा रहा है जिस पर ह हमारी टीम ने मुगबरी करके वहां पर मुखर पर पहुच करके एक टेक्टर कोईला जब्त किया जिसमें 25 कुंटल करीब कोईला है जिसकी कीमत करीब 10 हजार रुपए हैं और जब यह कारवाई की गई उस समय मौके पर जो चालक था घेराबंदी के दौरान वो पैंच इस धाका के तरफ अपना टेक्टर खड़ा करके भाग गया मद्रप्रदेश की कमलना सरकार में अब कोटेदार आम जनता के साथ गुंडो जैसा विवहार करने लगे हैं यह कोटेदार काला बाजारी तो करते ही हैं लेकिन किसी ने अगर इनके खिलाफ कुछ बोला तो वो उनक कोटेदार द्वारा सरकार की योजनाओं को पलीटा लगाया जा रहा है सेल्समेन कोटेदार अनाच की काला बाजारी करने में बिल्कुल भी नहीं कत्राते हैं जी हां कुछ ऐसा ही मामला सिग्रावलिंग के बैहन में देखने को मिला जहां जिले के बिलाउजी स्थित कर दिया यूग कारोप है कि सल्समेन राशन का विच्रन का वितर्ण कर वसकी बैठे विकास शा से राशन का वित्रण करवाता है और राशन यह क्या किया कि पहले अंगुठा लगाता है मसीन में अंगुठा लगवा लिए अंगुठा लगवाने बाद इसमें कापी में चड़ाती है और पर्ची रख लिए अपने पास किस लिए तुरिश तो पैउटालीस किल को गम हमास तो तो एकत्राइब मेर्पेंध सरा है और निए जयाक है कि उसके पर भी रखारीच नगा फिक वल्य और नुकव मैहीन शाहिटेंदे स्वावाप अक्रादक्रा जब कुछने दिया और इसको ुकरो अमारी परचिल उठा हो रहें पश्कोरा हाॉसिंग वोड टिस्ट सास्की उचित मूर्ली की दुकान में रासन लेने गए थे लेकिन पोटेदार द्वारा कम रासन देने की बात पर जब ग्राहकों को द्वारा प्रवेश्च चत्रवेदी और सेलें चत्रवेदी द्वारा आपत्ति की गई तो इसी बोपाल के बैरगर में नवजाद की मौत के बाद सिविल अस्पताल में परीजनों ने हंगामा किया दो मार्च को जन्मा नवजाद पूरी तरह स्वस्त था बच्चे की मौत के बाद अस्पताल अधिक्षक ने कहा कमेटी बिठा कर इसकी जाच कराएंगे जो भी दोशी होग बैरगर सिविल अस्पताल में नवजाद बच्चे की मौत का मामला सामने आया है बच्चे का जन्म दो मार्च की सुभा हुआ था पूरी तरहां स्वस्त बच्चे को स्टाफ नर्च ने जैसे ही एंटी बायोटिक्स इंजेक्शन लगाया उसकी हाल अद्गरने लगे देख बच्चे को कमजोर बताकर उसकी जांच कराने की बाद रही इसके बाद उसने एक इंजेक्शन भी लगाया लेकिन इंजेक्शन लगने के बाद ही बच्चे का शरी सुन हो गया और उसका पिला होने लगा प्रेंका ने अपने पती की शूराय को इसकी जानकारी दी और फिर बच्चे को डॉक्टर के पाद ले गए। डॉक्टर ने बच्चे को स्वास्वत आया लेकिन कुछी दिर बाद बच्चे की मौत हो गई। बच्चे की मौत के बाद परिजनों ने अस्पताल में चपकर हंगामा किया। पर कोई दिर बच्चे की में चपकर हो गई। बच्चे की में चपकर हो गई। इसके बाद अस्पताल प्रवंदर ने इंजेक्शन लगाने वाली स्टाफ नर्स को भी शोकास नोटिस चारी करने और इस मामले में कमिटी बैठा कर जाच कराने की बात कही। पर अस्पताल प्रवारी शाहपुरा चंद्रकांत्र पटेल दौरा टीम गठित कर वाहन चोरों की तलाश प्रारम कर दी गई। उनकी टीम की खबर मिली की दो व्यक्ती अलग-अलग मोटर साइकले लिए इंजेस्टर राहे पर खड़े हैं जो उन्हें बेचने के लिए ग्रहा के तलाश कर रहे हैं। पुलिस बल ने इंजेस्टर रहा पहुच कर आरोपियों की गरफतारी रोहित शर्मा वार राम किशोर लोधी की की रोहित विशकर्मा कानिरंग की पलसर लिये था तथा राम किशोर लोधी पिलेटिना लिये खड़ा था। दोनों को हिरासत में लेकर पूश्टाच करने पर उनके द्वारा एक अन्य नाबालिक बाला के साथ मिलकर शहर के बिविन छित्रों से 6 बाइक चोरी करना स्विकार किया। इन में 3 लाख कीमत की 6 बाइक अब तक जब हो चुकी है। आरोपियों ने अन्य चोरियों के बारे में भी बताया है। इससे पांच दिन पहले भी एक वहां चोर गैंग भुपाल पुलिस ने पकड़ा था। बोपाल में नैशनल हेल्थ मिशन मध्यप्रदेश ने मैंटल हेल्थ एक्ट 2017 पर स्टेट लेवल और इंटेंशन प्रोग्राम का आईजन किया है। इस दोरान बड़ी संख्या में विविन जिलों से डॉक्टरों ने शिरकत की मैंटल पेशेंट को किस तरह चिस सुबिधा मिले और उनके क्या अभिकार हैं इस बारे में विशेशग्यों ने कारिक्रम में जानकारी थी। बोपाल के अशो का लेख प्यू होटल में नैशनल हेल्थ मिशन मध्यप्रदेश ने मैंटल हेल्थ एक्ट दोहबर सब्रापे स्टेट लेवल औरिंटेंशन प्रोग्राम का आइजन किया। कारिकरम में बताया कि किस तरह मानसिक मरीजों के साथ विवहार करना चाहिएं उनको क्या सुँधा मिलने चाहिएं। कारिकरम में बताया गया कि मद्ध पुदेश में स्टेट हेल्थ ऑथारिटी बनाने की कैबनेट में मजूरी दे दी है अब आगे इसके लिए नियम और काइदे बनाए जाएंगे जिसके तहट इस कारिकरम का आईजन किया जाएगा कारिकरम में दिल्ली एम्स और बिभी ने शेहरों से आई वीशी शक्यों ने मैंटल ईल्नेस के बारे में जानकारी दी और बताया कि मांसिक रोग से ग्रस्ट मरीज्यों का किस तरह इलाज होना चाहिए नचनल मेंटल हेल्थ कियर आटट 2017 बनने के बाद अब स्टेट मेंटल हेल्थ अथारटी कल काबिनेट से क्लियर हो गई है उसके बाद हमें रूल और पिरित लोग है, पेशेंस विद मेंटल निलनेस हैं, उनको हम बैतर से बैतर सो विधाये पहुचा सके, उनको बैतर से बैतर हेल्थ केर परवाज करवा सके इसके लिए हमने आज अपने सभी मनकक्ष क्लीनिक के जो एमोज हैं, उनको यहाँ पे बुलाया है, उनको एक शोटी सी सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम रखा है, यहाँ पे हमने जो स्पीकर्स को बुलाया है, वो एम से हैं, निम्हान से हैं, दिल्ली से हैं, और वो उनको ब मनकक्ष क्लिनिक के प्रभारी को इसकी चांदकरी देने के लिए बुलाए गया है जो आज का प्रोग्राम है यह हाफ डे ओरिंटेशन प्रोग्राम रखा गया है बाउट मेंटर हेल्थ कर एक 2017 पर हमने इस पर जितने भी हमारे मेटकल कॉलेज के साइकर्टरी के अचोड़ी ह उसके जो मनकक्ष प्रभारी है है किनिकल साइकोलोजिस्ट है और जो भी स्टेक्षलडर है चाहे वो सेकर्टरी इपार्टमेंट में हो या मेंटर होस्पितल में हूँ हमने उनको इनवाइट किया है जिसे सेख सेटाइशन हो और आगे rules and regulation और जो patient with mental illness हैं उनके right को preserve करने के लिए जो हमें कदम उठाने हैं हम उसके बारे में discuss कर सके इस bulletin में फिलहाल इतना ही आप देखते रहिए दखल न्यूस दखल आपके हक में अबने में आपकों तक गाउं से शहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूट मेरी तक है अब कहते हैं कि अब दिए अब आप देख रहे हैं दखल्यू